नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रीति और आप देख रहे हैं First Bihar Jharkhand. बीते कुछ दिनों पहले राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने मोदी के परिवार पर सवाल उठाया था, जिसके बाद देश में ये चर्चा का विषय बन गया। इस पर जो चुनावी रण है वो भी एक तरह से तैयार नजर आ रहे थे। हर तरफ इस बात की चर्चा हो रही थी, जिसके जवाब में जो भाजपा खेमा है उनके सभी नेता अपने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर मोदी का परिवार लिखे हुए हैं और इसी से एक अभियान भी चलाया गया। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या सिर्फ राजद ही एक ऐसी पार्टी है जो परिवारवाद की राजनीति करती है? तो चलिए इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि आखिर कौन-कौन सी ऐसी पार्टी है जो कि परिवारवाद की राजनीति इस लोकसभा चुनाव 2024 में भी कर रही है। देश के अंदर पहले कुछ महीनों से परिवारवाद का मुद्दा काफी गर्म है। जब राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के परिवार पर सवाल उठाया तो जमकर पूरे देश में बहस छिड़ गई। लालू यादव के जवाब में भाजपा ने पूरे देश में मोदी का परिवार कैंपेन चलाया, लेकिन अब चुनाव के तारीखों का ऐलान होने के बाद कैंडिडेट के जो नाम सामने आए हैं उसमें भी परिवारवाद की कुछ झलक देखने को मिल रही है। हालांकि पक्ष और विपक्ष दोनों एक दूसरे पर इसको लेकर सवाल तो उठा रहे हैं, लेकिन जब उनसे खुद के बारे में सवाल होता है तो फिर उनका जवाब जातीय समीकरण पर आकर थम जाता है। दरअसल लोकसभा चुनाव के लिए राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन और राजद ने प्रत्याशी के नामों की घोषणा कर दी है। ऐसे में बिहार की राजनीति के पांच बड़े राजनीतिक परिवार के नए सदस्य 2024 के चुनाव में नजर आएंगे। वैसे इसमें से दो पहले से ही राजनीति में एंट्री कर चुके हैं, लेकिन ये सभी लोग लोकसभा चुनाव में पहली दफे अपना भाग्य आजमाएंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं लालू प्रसाद यादव की दूसरी बेटी रोहिणी आचार्य की, तो ये इस बार सारण सीट से राजद की उम्मीदवार होंगी। यह पहली बार सक्रिय राजनीति में एंट्री करेंगी, वो भी सीधा लोकसभा चुनाव के मैदान में। वहीं नवादा से सीपी ठाकुर के बेटे विवेक ठाकुर का है। वैसे तो ये राजनीति में पहले से एक्टिव है, लेकिन अभी वो राज्यसभा के सांसद है। अब उन्हें लोकसभा का टिकट मिला है और पहली बार सीधा जनता के बीच जाकर अपने पक्ष में वोट की अपील करते नजर आएंगे। इससे पहले वो चुनाव प्रचार करते तो थे, लेकिन खुद के लिए नहीं। अब अगर हम दूसरे कैंडिडेट की बात करें तो सासाराम से पूर्व मंत्री मुनीलाल के पुत्र शिवेश राम हैं। इन्हें भाजपा ने अपना उम्मीदवार बनाया है। इसके अलावा पांचवें नंबर पर है बक्सर सीट से राजद के वरिष्ठ नेता जगदानंद सिंह के पुत्र सुधाकर सिंह।
इन्हें राजद ने अपना उम्मीदवार बनाया है। सुधाकर सिंह भी लोकसभा के लिए पहली दफे चुनावी मैदान में होंगे। ऐसे में अब सवाल यह उठना शुरू हो गया है कि भाजपा जो लगातार परिवारवाद के मुद्दे पर विपक्षी दलों पर सवाल उठाती रहती है, वो भी चुनाव आते ही कई जगहों पर अपने पुराने नेताओं के परिजन को टिकट देने से पीछे नहीं हटती है। 2024 के चुनाव में विवेक ठाकुर और शिवेश राम को भाजपा ने अपना उम्मीदवार बनाया है। उधर राजद पर परिवारवाद को बढ़ावा देने का आरोप लगता रहा है। लालू प्रसाद यादव की पार्टी राजद में सभी बड़े पदों पर उनके परिवार के लोग ही दिखाई देते हैं। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव, बिहार विधानसभा में विरोधी दल के नेता तेजस्वी यादव, बड़े पुत्र तेज प्रताप यादव विधायक हैं। विधान परिषद में विधायक दल की नेता लालू यादव की पत्नी राबड़ी देवी हैं। बड़ी पुत्री मीसा भारती राज्यसभा की सदस्य हैं और इस बार लालू प्रसाद की दूसरी बेटी रोहिणी आचार्य सारण सीट से चुनाव लड़ेंगी। वहीं पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह के पुत्र सुधाकर सिंह बक्सर से चुनाव लड़ेंगे। बहरहाल इन तमाम चीजों पर नजर जमाने के बाद यह कहा जा सकता है कि परिवारवाद से कोई राजनीतिक दल अछूता नहीं रहा है। चुनाव के समय अपने नेता के परिवार के लोगों को टिकट देने से पीछे नहीं रहती है। लालू यादव पर परिवारवाद का आरोप लगता रहा है। चेहरे भले नए हों, लेकिन पार्टी उनके परिवार के पुरानी पृष्ठभूमि को देख कर ही देती है। 2024 में जिन पांच नए लोगों को टिकट दिया गया है, सबका राजनीतिक पृष्ठभूमि बड़ा है, जिसका राजनीतिक लाभ उनको मिल सकेगा। तो भले ही नेता एक दूसरे पर, एक दूसरे की पार्टी पर लगातार परिवारवाद को लेकर सवाल उठा रहे हैं, बावजूद सभी के पार्टी में कोई ना कोई ऐसा जरूर है जो कि परिवारवाद की राजनीति करता है। वहीं जब इन सवालों को किसी नेता से पूछा जाता है तो सीधे उनका जो कहना होता है, जो जवाब होता है, वो जातीय समीकरण पर आकर थम जाता है। इस वक्त की खबर में फिलहाल इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, लेकिन देखते रहें First Bihar Jharkhand. धन्यवाद।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं, हमने पूर्णिया में घर ले लिया है।
पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे, अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.